हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, हम बात कर रहे हैं rotational motion चैप्टर की। और rotational motion में जब कभी हमको rotational motion के कॉन्सेप्ट को समझना होता है, रोटेशनल डायनामिक्स को समझना होता है, तो moment of inertia एक बहुत इंपॉर्टेंट पैरामीटर है। लास्ट लेक्चर्स में हमने देखा कि किसी भी रिजिड बॉडी का moment of inertia integration की हेल्प से आप कैसे फाइंड कर सकते हैं। अगर हमारे पास सॉलिड स्फीयर है तो moment of inertia आप कैसे फाइंड करेंगे, अगर हमारे पास सॉलिड कोन है तो moment of inertia कैसे फाइंड करेंगे, और अगर हमें एक्सिस को चेंज करना है तो हमारे पास में अलग-अलग थ्योरम है। हमारे पास पैरेलल एक्सिस थ्योरम है, हमारे पास Perpendicular Axis Theorem. Perpendicular parallel axis theorem के हमने एप्लीकेशंस देखे। अगर हम पैरेलल एक्सिस थ्योरम का यूज़ करते हैं तो उसमें कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो हमें हमेशा याद रखना है कि वहाँ पर हमें आईजी का मतलब है ऐसी एक्सिस जो सेंटर ऑफ मास से पास होती है, तो ही आप वो, आ, थ्योरम का यूज़ कर सकते हैं। आज हम बात करने वाले हैं Perpendicular Axis Theorem का। ठीक है, Perpendicular Axis Theorem को ध्यान से हमको समझना है। अगर हमारे पास में कोई एक planar object है, planar object है मतलब कि जो मास है वो किसी प्लेन पर डिस्ट्रीब्यूटेड है, तो ही आप Perpendicular Axis Theorem का यूज कर सकते हो। अगर कोई ऑब्जेक्ट ऐसा प्लेन पर डिस्ट्रीब्यूटेड है, लेमिना है, तो ही आप, आ, Perpendicular Axis Theorem का यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमारे पास में तीन एक्सिस है, एक हमारे पास एक्स एक्सिस है, है ना, ये हमारे पास में, अ, एक्स एक्सिस है, एक हमारे पास, अ, जेड एक्सिस है और हमारे पास में वाई एक्सिस है, है ना। थोड़ा सा हम इसमें, अ, चेंजेस करेंगे। ये जो ब्लू कलर का एक्सिस हमको दिख रहा है ये हमारा एक्स एक्सिस है, येलो कलर का एक्सिस जो है वो वाई एक्सिस है, और इस प्लेन के परपेंडिकुलर जेड एक्सिस है। ये जेड एक्सिस जो है ये परपेंडिकुलर टू दी प्लेन है। एक्स वाई एक्सिस जो है वो इस, इस planar object के प्लेन में ही एग्जिस्ट कर रही है। ओके, यहाँ पर हमेशा ये बात ध्यान रखना है कि जो एक्स और वाई एक्सिस है वो हमेशा कहाँ पर आपको कंसिडर करना है, उस प्लेन में कंसिडर करना है, और जेड एक्सिस के अबाउट moment of inertia आप हम देख रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ पर according to the Perpendicular Axis Theorem अगर आपको आई जेड फाइंड करना है तो वो होता है I X plus I Y, यही है Perpendicular Axis Theorem. पर यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको ध्यान से समझना है कि जो एक्स एक्सिस है और वाई एक्सिस है वो इस प्लेन में होना चाहिए। अगर जेड एक्सिस इसके प्लेन में है और X axis perpendicular to the plane है तो फिर I X equal to I Z plus I Y होगा, है ना। पर जनरली आप इसी टाइप से रिप्रेजेंटेशन यूज करेंगे तो बड़ा इजी, आ, इस थ्योरम को यूज करना हो जाएगा, है ना। तो यहाँ पर हमने, आ, जेड एक्सिस को इसके प्लेन के परपेंडिकुलर, ये जेड एक्सिस जो है ये है perpendicular to the plane, to the plane, उस प्लेन के परपेंडिकुलर है, और एक्स और Y axis these are two perpendicular axis which is lying in the plane, उस प्लेन लेमिना में लाई कर रहे हैं, ठीक है। इस थ्योरम को हम डिराइव भी कर सकते हैं, है ना। ये हमारे पास में Perpendicular Axis Theorem का एक्सप्रेशन है कि I Z equal to I X plus I Y होता है, पर इसे हम डिराइव भी कर सकते हैं। कैसे डिराइव करेंगे? डिराइव करने के लिए हम यहाँ पर एक छोटा सा पार्टिकल कंसिडर करते हैं एम आई। ओके, एक पार्टिकल कंसिडर करते हैं एम आई, और इस पार्टिकल का, इस पार्टिकल का अगर हम एक्स एक्सिस से डिस्टेंस देखें, थोड़ा सा यहाँ पर ये रिप्रेजेंटेशन ध्यान से समझना पड़ेगा आपको। एक्स एक्सिस से डिस्टेंस देखें तो वो होगा वाई आई, और वाई एक्सिस से अगर इसका डिस्टेंस देखें तो वो होगा एक्स आई, ठीक है। तो अगर एक्स एक्सिस के अबाउट moment of inertia हमको निकालना है तो हम कैसे लिख सकते हैं? हम लिख सकते हैं summation I equal to one to N M I Y I whole square. Okay, M I Y I whole square. जब एक्स एक्सिस के अबाउट आप moment of inertia निकालते हैं तो एक्स एक्सिस से परपेंडिकुलर डिस्टेंस हमको काउंट करना होगी, है ना, और एक्स एक्सिस से परपेंडिकुलर डिस्टेंस वाई होता है तो वाई आई हम लिखेंगे। देखिए यहाँ पर कंफ्यूजन हो सकता है, पर थोड़ा सा ध्यान से आप समझेंगे तो क्लियरली आपको समझ में आएगा। सेम एज इट इज अगर आप आई वाई यहाँ पर कैलकुलेट करते हैं तो आई वाई क्या होगा? Summation I equal to one to N M I X I whole square. ऐसा क्यों? क्योंकि यहाँ पर वाई एक्सिस से जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस है वो एक्स आई है, ठीक है। अगर हमको जेड एक्सिस से के अबाउट moment of inertia निकालना है, आई जेड निकालना है, ठीक है, तो हम यहाँ पर लिखेंगे जेड एक्सिस से परपेंडिकुलर डिस्टेंस, और ये जो जेड एक्सिस से परपेंडिकुलर डिस्टेंस होगा, सॉरी, ये जेड एक्सिस से जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस होगा, जेड एक्सिस से जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस होगा वो होगा R I. Okay, R I. तो यहाँ पर हमारे पास में अगर इसका टॉप व्यू देखें तो एक राइट एंगल ट्राइंगल हमको मिल रहा है, एक राइट एंगल ट्राइंगल हमको मिल रहा है, और यहाँ पर R I, R I square is equal to आप लिख सकते हैं X I square plus Y I square. क्या लिख सकते हैं? R I square plus Y I square, है ना। यहाँ पर ये ट्राइंगल बनेगा, एक राइट एंगल ट्राइंगल यहाँ पर बनेगा, ठीक है। और राइट एंगल ट्राइंगल का जो हाइपोटेनियस होगा वो आर आई होगा, उसका बेस जो होगा वो वाई आई होगा, और जो परपेंडिकुलर होगा वो एक्स आई होगा, ठीक है। तो आप यहाँ पर perpendicular distance from Z axis R I square के लिए टर्म देख सकते हैं, ठीक है। अगर हम आई जेड की बात करें तो I Z क्या होगा? I Z होगा summation I equal to one to N M I R I square, okay. और आर आई का वैल्यू यहाँ पर पुट कर सकते हैं जो हमने अभी देखा है ना। तो ये हो जाएगा summation I equal to one to N M I X I square plus Y I square, okay. और अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास में एक्सप्रेशन बनेगा I Z is equal to summation I equal to one to N M I X I square plus summation I equal to one to N M I Y I square, okay. I Z is equal to, ये हमारे पास में आई वाई का एक्सप्रेशन हुआ और ये हमारे पास में आई जेड का एक्सप्रेशन हुआ, है ना। मतलब सिंपल सा हम डिराइव कर सकते हैं। Derivation आपको उस थ्योरम के कॉन्सेप्ट को समझने के लिए, उसके कॉन्सेप्ट को क्लियरली समझने के लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल होगा। तो ये theorem board point of view से इतना इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि रिडक्टेड पोर्शन में आ रहे हैं, पर अगर आप जेई एडवांस की बात कर रहे हैं, जेई मेंस की बात कर रहे हैं, तो यहाँ पर आ, ये थ्योरम का Derivation एक बार देखना हमारे माइंड में होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि ये कैसे डिराइव हुआ है, तभी उसके ऊपर हम कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। यहाँ पर हमें हमेशा ध्यान रखना है इस थ्योरम को यूज़ करते समय कि जो एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस है उस प्लेन लेमिना में होना चाहिए। एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस कहाँ पर होना चाहिए? प्लेन, प्लेन बॉडी, जो प्लेनर बॉडी है उसमें होना चाहिए, और जेड एक्सिस उसके परपेंडिकुलर होना चाहिए। दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट हमको समझना है कि जो एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस हमेशा परपेंडिकुलर होना चाहिए, एक दूसरे के क्या होना चाहिए? परपेंडिकुलर होना चाहिए। कोई रैंडमली आपने एंगल पर दो एक्सिस लिया और उसके अबाउट moment of inertia पता है और आप अगर ये कॉन्सेप्ट लगाएंगे तो गलत हो जाएगा। हमेशा वो एक्सिस कैसे होना चाहिए? परपेंडिकुलर होना चाहिए। मतलब एक्स वाई जेड तीन जो एक्सिस हम कंसिडर करते हैं ये म्यूचुअल परपेंडिकुलर होना चाहिए, और जेड एक्सिस जो है वो कहाँ पर होना चाहिए? उस प्लेन के परपेंडिकुलर होना चाहिए, तभी आप ये कॉन्सेप्ट लगा सकते हैं। तो यहाँ पर हमने Perpendicular Axis के कॉन्सेप्ट को समझा। नेक्स्ट वीडियो में हम समझने वाले हैं इसके एप्लीकेशंस, कैसे आप Perpendicular Axis Theorem का यूज करके अलग-अलग एक्सिस के about moment of inertia find कर सकते हैं। तो आपको नेक्स्ट वीडियो बिल्कुल भी मिस नहीं करना है। Thank you.